आज की हमारी रेसिपी है गणपति बाप्पा के लिए प्यारे प्यारे modak. पर ये modak थोड़ा हटके हैं। इनकी एक ख़ास बात है, इनके अंदर ना तो किसी ग्रेन का यूज़ किया गया है, ना इसमें SUGAR है, ना artificial color है, ना ही किसी आर्टिफिशियल फ्लेवर का यूज़ किया गया है। इसमें जिन भी चीज़ों का यूज़ किया गया है वे सभी प्राकृतिक हैं। ये मेरा एक प्रयास है आप सभी तक healthy और स्वास्थ्यवर्धक रेसिपीज़ को पहुंचाने का। अगर आपको ये रेसिपीज़ पसंद आती है तो आप इन्हें लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से शेयर करें ताकि उन तक ये रेसिपीज़ पहुंच जाएं। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। सबसे पहले हम बनाएंगे Carrot Modak या गाजर के modak. इसके लिए मैंने नारियल का चूरा लिया है और इस नारियल के चूरे को मैंने कद्दूकस कर लिया था। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम पैन को ग्रीस कर लेंगे। ग्रीस करने के लिए आप किसी भी तेल घी का इस्तेमाल कर सकते हैं और अगर आपको नहीं करना है तो आप पीनट को पीस करके, मूंगफली को पीस करके और उसकी एक पोटली बना लें और उससे भी आप आसानी से इसे ग्रीस कर पाएंगे। Carrot के modak बनाने के लिए हम इसमें डालेंगे 2 tbsp कोकोनट या नारियल का पाउडर डालेंगे और साथ ही इसमें डालेंगे हम 2 चम्मच काजू का पाउडर, 2 बड़ा चम्मच गाजर। इस गाजर को मैंने कद्दूकस कर लिया था। 1 बड़ा चम्मच गुड़ का पाउडर, आधा चम्मच मिश्री का पाउडर। यहाँ पर मैंने धागे वाली मिश्री ली है जिसे कि मैंने मिक्सी के अंदर पाउडर फॉर्म में चेंज कर लिया था। अब हम इन सभी को 2 मिनट तक के लिए भूनेंगे और इन्हें भूनने पर हम देखते हैं कि ये देखिए आपस में मिक्स होने लग जाते हैं, आपस में बंधने लग जाते हैं। जब ये आपस में बंधने लगेंगे तो बस हम इन्हें उतार देंगे। इन्हें 1 या 2 मिनट से ज़्यादा आप इसे ना भूनें, नहीं तो हमारा मटेरियल जलने लग जाएगा। अब हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे और इन्हें ठंडा कर लेंगे। जब तक हमारा मटेरियल ठंडा हो रहा है तब तक हम modak मोल्ड को ग्रीस कर लेंगे। अब हमारा मटेरियल ठंडा हो गया है। अब हम इसमें से थोड़ा मटेरियल लेंगे और modak मोल्ड के अंदर लगाएंगे। इसे बंद करेंगे और टाइटली प्रेस करेंगे। अब इसे ओपन करके देखते हैं हमारे modak कैसे बने। ये देखिए हमारे modak बहुत ही सुंदर निकल के आए हैं और इनके अंदर गाजर का नेचुरल कलर भी आ गया है। अब हम अपना दूसरा modak बनाएंगे और वो modak है लौकी के modak. इसके लिए हम वापस से पैन को ग्रीस करेंगे और इसमें हम दो बड़े चम्मच पम्पकिन के सीड या कद्दू के बीज का पाउडर डालेंगे, दो स्पून खोपरे का पाउडर डालेंगे, दो स्पून कद्दू की हुई लौकी डालेंगे, एक स्पून गुड़ का पाउडर डालेंगे और आधा स्पून मिश्री का पाउडर डालेंगे। ये सभी मैंने बड़े चम्मच का नाप बताया है आपको। अब इसे वापस से हम दो मिनट तक के लिए सेकेंगे और सभी देखिए फिर से आपस में बनने लगे हैं। अब इसे हम प्लेट में निकाल लेंगे, मटेरियल को ठंडा करेंगे। ठंडा होने पर वापस इसके हम modak बना लेंगे। ये देखिए हमारे modak कितने सुंदर और परफेक्ट बाहर निकल के आ रहे हैं। अब हम बनाएंगे जूसी रसीले फलों के modak. इसके लिए सबसे पहले हम बना रहे हैं Pineapple का modak, जो कि सभी का फेवरेट होता है। इसके लिए मैं लूँगी तीन चम्मच काजू का पाउडर और जितना मैंने काजू का पाउडर लिया है उतना ही मैं तीन चम्मच नारियल का पाउडर इसमें डाल रही हूँ। एक चम्मच इसमें जैगरी का पाउडर और एक चम्मच मिश्री डाली है। अब हम इसमें डाल देंगे दो बड़े चम्मच Pineapple. Pineapple को मैंने छोटा-छोटा काट लिया था, उसके छोटे-छोटे क्यूब्स में इसके अंदर डाल रही हूँ। Pineapple के ये modak हमारे एकदम रसीले और नेचुरल फ्लेवर वाले बनेंगे। अब ये देखिए वापस हम सेम प्रोसेस करेंगे, इन्हें फिर से भूनेंगे, सेकेंगे मटेरियल को। सेकने पर ये बनने लगे हैं, इन्हें वापस हम प्लेट में निकाल लेंगे और इनसे हम अपने modak बना लेंगे। अब नेक्स्ट है हमारा ब्लूबेरी का modak. ब्लूबेरी का modak बनाने के लिए हम पैन को फिर से ग्रीस करेंगे। इसके अंदर हम दो चम्मच नारियल का पाउडर, दो चम्मच पिस्ते का पाउडर, एक चम्मच गुड़ का पाउडर और दो बड़े चम्मच ब्लूबेरीज मैंने इसके अंदर डाली हैं। अब हम मटेरियल को सेक लेंगे, लेकिन देखिए सेकने पर हमारा मटेरियल जो है वो पतला हो रहा है, ये बाइंड नहीं होगा। तो अब हम इसके अंदर दो चम्मच नारियल का पाउडर और दो चम्मच पिस्ते का पाउडर और मिला देंगे और साथ ही इसके अंदर थोड़ा सा गुड़ भी मिला लेंगे। अब फिर से इसे ठंडा करेंगे। ठंडा करने पर इसके हम modak बना लेंगे। अब बारी है एप्पल modak की। हम फिर से सेम प्रोसेस करेंगे। इसमें वही नारियल का पाउडर डालेंगे, छोटे-छोटे कटे हुए एप्पल डालेंगे, सूरजमुखी के बीज का पाउडर डालेंगे, गुड़ डालेंगे, मिश्री डालेंगे और इन सभी को मिक्स करेंगे, इन्हें सेकेंगे, प्लेट में निकालेंगे, ठंडा करेंगे और इनके modak बना लेंगे। अब हम बनाएंगे हमारे अंगूर और खजूर के modak. रसीले अंगूर के ये modak बहुत ही टेस्टी और यम्मी लगते हैं। इन्हें बनाने के लिए हम वापस से डालेंगे नारियल का पाउडर, कद्दू के बीज का पाउडर, पिस्ते का पाउडर, अंगूर और खजूर के छोटे-छोटे टुकड़े, गुड़ का पाउडर इसमें हम डालेंगे। इसके अंदर हम मिश्री वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं है। गुड़ की क्वांटिटी भी हम इसके अंदर कम रख सकते हैं क्योंकि इसके अंदर ऑलरेडी खजूर की मिठास होगी। ये देखिए हमारे सारे modak एकदम परफेक्ट बने हैं और कितने सुंदर लग रहे हैं अपने इन प्राकृतिक फ्लेवर और प्राकृतिक कलर्स के साथ में। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इन modaks को खा के एंजॉय कीजिए।